अजीज़ बच्चों, स्वागत है आप सबों का आज के इस वीडियो लेक्चर में। मैं मोहम्मद Zulfequar Ali हाजिर हूँ क्लास फिफ्थ से आप सबों की खिदमत में। आज हम लोग हमारी दरसी किताब आगाज़ Urdu सबक नंबर सेवन को पढ़ेंगे। आज का मेरा उन्वान है सर सैयद अहमद ख़ां, यानी हम लोग सर सैयद अहमद ख़ां के बारे में तफसील से जानकारी हासिल करेंगे। इस सबक को तफसील से पढ़ने के साथ साथ इसी सबक का ख़ुलासा को भी पढ़ेंगे। जैसे, जैसा कि अगर इस सबक में कोई कमी या डाउट रह जाए तो हम लोग इसके ख़ुलासा में सारे डाउट को क्लियर कर देंगे। तो आइए पहले सबक को शुरू करते हैं। सबक है सर सैयद अहमद खां। सर सैयद अहमद खां 1817 में दिल्ली के एक बाइज़्ज़त घराने में पैदा हुए थे। कब पैदा हुए थे? 1817 में दिल्ली के एक बाइज़्ज़त घराने में पैदा हुए थे। उनके बचपन का नाम सैयद अहमद था। उनके बचपन का नाम सैयद अहमद था। बड़े होकर वो बहुत काबिल और अक्लमंद शख्सियत बनकर मशहूर हुए। अंग्रेज़ों ने उनकी काबिलियत को अंग्रेज़ों ने उनकी काबिलियत की वजह से उन्हें सर का ख़िताब दिया था। उनकी सलाहियत, उनकी नॉलेज, उनकी जानकारी और उनकी शख्सियत को देखते हुए, उनकी काबिलियत को देखते हुए अंग्रेज़ों ने उन्हें ख़िताब दिया था, जो सर का ख़िताब दिया। इसलिए वो बाद में सर सैयद अहमद खां के नाम से मशहूर हो गए। सर सैयद अहमद खां के नाम से मशहूर हो गए। सर सैयद के वालिद दिल्ली के मुग़ल बादशाह के दरबारी थे। सर सैयद के जो वालिद थे, वालिद मोहतरम थे, वो मुग़ल बादशाह के दरबारी थे। उनकी वालदा भी एक पढ़ी लिखी और समझदार ख़ातून थी। सर सैयद अहमद खां की जो अम्मी जान थी वो भी पढ़ी लिखी और समझदार ख़ातून थी। बचपन में सर सैयद ने उन्हीं से तालीम हासिल की। बचपन में ही सर सैयद जो है तालीम उन्हीं से हासिल की। पढ़ाने लिखाने के साथ साथ उनकी वालदा ने अच्छी अखलाकी और किरदार की तरबियत भी दी। उसके वालदा जब उसको पढ़ाते थे तो दुनियावी किताबों के साथ साथ स्कूली या मदरसे की किताबों के साथ साथ अखलाकी और किरदार की तालीम दी।
एक बार सर सैयद ने घर का काम करने वाले खादमा को डांट दिया। मतलब जो घर में काम करती थी, एक औरत थी, उनको डांट दिया। इस बात पर नाराज़ होकर उनकी वालदा ने उन्हें खादमा से माफ़ी मांगने पर मजबूर किया। उन्हें जिसे नौकरानी कहते हैं हम लोग, बाई जिसे कहते हैं, उससे माफ़ी मांगने के लिए उसे मजबूर किया। जब उन्होंने खादमा से माफ़ी मांगी, तब ही उनकी वालदा ने भी उन्हें माफ़ किया। मतलब जब वो अपने खादमा से माफ़ी मांगी, तब जाके उनकी वालदा भी उन्हें माफ़ किया। घर पर पढ़ाई लिखाई करने के बाद सर सैयद ने कुछ और उस्तादों से भी तालीम हासिल की। घर पर जो पढ़ाई लिखाई होते थे, उनके साथ साथ उन्हें कुछ और उस्तादों के साथ उसके पास भी पढ़े। उसके बाद अभी पढ़ाई पूरी भी नहीं हुई थी कि उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया और घर की सारी ज़िम्मेदारी सर सैयद पर आ गई। वालिद मोहतरम का इंतकाल हो गया, उसके बाद घर की सारी ज़िम्मेदारी सर सैयद पर आ गई। इसलिए पढ़ाई छोड़कर उन्हें, उन्होंने सरकारी नौकरी हासिल की। इन्हें ज़िला मैनपुर में मुसन्निफ़ का अहदा मिला। मतलब जो पढ़ाई छोड़ दी, पढ़ाई छोड़ने के बाद उन्हें सरकारी नौकरी करने की ज़रूरत पड़ी और उन्हें जो ज़िला मैनपुर था, उन्हें एक मुनसफ़ का अहदा मिला, राइटर का अहदा मिला, इंसाफ करने वाला मुनसफ़। अपनी मेहनत और लगन से तरक्की करके वह जल्दी ही बजनौर के तहसीलदार बन गए। पहले मुनसफ़ था, मुनसफ़ के बाद, उसके बाद वो क्या किए? मुनसफ़ जो इंसाफ करने वाला होता है उन्हीं को कहा जाता है। उसके बाद वो बजनूर के तहसीलदार बन गए। इन दिनों यह अहदा बहुत बड़ा समझा जाता था। उसके, उस वक्त के दौर में इस अहदा का बहुत वैल्यू था। उसके वह, उसके बाद वह कुछ दिन मुरादाबाद में जज कोर्ट के अहदे पर काम करते रहे। यहीं उनकी वालदा का भी इंतकाल हो गया। यह सर सैयद अहमद ख़ां की ज़िंदगी का वह दौर था जब वह मुसलमानों की बदहाली और पिछड़ेपन को देखकर बहुत बेचैन थे। हिंदू भाइयों को जदीद तालीम देने के लिए राजा राम मोहन राय बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कायम कर चुके थे। दूसरी कौम के लोग जदीद तालीम हासिल करने करके बड़े बड़े अहदे पर फ़ायज हो रहे थे मतलब जाते रहे थे और मुसलमान, मुसलमानों में जदीद तालीम हासिल करने की तरफ़ कोई तवज्जो, कोई ध्यान नहीं था, कोई तवज्जो नहीं देता था। सिर्फ़ कुरान पढ़ने और उर्दू लिखने वाले को ही पढ़ा लिखा समझा जाता था। लेकिन सर सैयद यह चाहते थे कि मुसलमान अंग्रेज़ी तालीम हासिल करें, साइंस पढ़े, डॉक्टर और इंजीनियर बने। उन्होंने लंदन का दौरा किया, वहाँ के लोगों के रहन सहन और तालीम की तरक्कियों, तरीक़ों को बहुत गौर, तालीम के तरीक़ों को बहुत से गौर से देखा और समझा। तीस बरस तक नौकरी करने के बाद उन्होंने नौकरी छोड़ दी और फिर पूरी तरह से कौम की खिदमत में लग गए। उनका यह ख्वाब था कि हिंदुस्तान के मुसलमान को जदीद तालीम हासिल करने के लिए उनका अपना इदारा हो, माने इंस्टीट्यूट हो, इंस्टीट्यूशन हो। इसलिए उन्होंने जगह जगह जाकर मुसलमानों को जगाने का काम किया, सबको अपना इरादा बताया। अलीगढ़ के पास छत्तारी की एक छोटी सी रियासत थी, वहाँ के नवाब सर सैयद से बहुत मुतासर हुए। उन्होंने कॉलेज कायम करने के लिए अलीगढ़ में ज़मीन दी और हर तरह से मदद का वादा किया। सर सैयद अलीगढ़, सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में एक कॉलेज शुरू किया जिसका नाम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज था। यही कॉलेज बहुत जल्द अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन गया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दूसरे मुल्कों के तालिबा भी तालीम हासिल करने आते हैं। यही मुसलमान, यहाँ मुसलमान, हिंदू, ईसाई, सिख मज़हब के सभी मज़हबों के लड़के लड़कियाँ तालीम हासिल करते हैं और आपस में मोहब्बत और भाईचारा के जज्बात के साथ साथ अपने शोबे में तालीम हासिल करके डॉक्टर, इंजीनियर, माहिर तालीम और प्रोफेसर बनकर निकलते हैं। हिंदुस्तान के मुसलमानों के को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का अजीम तोहफ़ा देकर वो सर सैयद अहमद खां अठारह सौ अंठानवे में इंतकाल फरमा गए। इनकी कब्र भी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर मौजूद है। सर सैयद अहमद खां को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बानी होने की वजह से हमेशा इसको याद किया जाता है। हाँ तो बच्चों, उसके बाद इसका खुलासा देखिए, खुलासा शुरू करते हैं। देखो, पेश नज़र गौर मजमून सर सैयद अहमद खां। उसके बाद इसका खुलासा देखिए, खुलासा में पेश नज़र गौर मतलब नीचे गौर से देखिए, मजमून सर सैयद अहमद खां हमारी दरसी किताब आगाज़ Urdu से ली गई है। मजमून निगार इस मजमून में सर सैयद अहमद की शख्सियत और उसकी काबिलियत को वाज़ेह किया है और कहा है कि सर सैयद अक्लमंद शख्सियत बनकर मशहूर हुए। उसकी काबिलियत की वजह से इन्हें सर का ख़िताब दिया था, इसलिए वो सर सैयद अहमद खां के नाम से मशहूर हो गए। सर सैयद अहमद खां 1817 में दिल्ली के एक बाइज़्ज़त घराने में पैदा हुए थे। सर सैयद की वालिद दिल्ली के मुग़ल बादशाह के दरबारी थे। बचपन में सर सैयद अपनी वालिद वालदा से तालीम हासिल की। तालीम के साथ साथ वालदा ने अच्छी अखलाकी और किरदार की भी तरबियत दी। ये क्या हुआ, ये पहला ये है, क्या कहता है, पैराग्राफ है। उसके बाद दूसरा पैराग्राफ इसकी दूसरी पेज में शेयर करते हैं। इस तरह से इसको शॉर्ट करके पूरे कहानी को शॉर्ट करके लिखना पड़ता है, इसी को खुलासा कहते हैं।
पढ़ाई पूरी भी नहीं हुई थी कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया और घर की सब ज़िम्मेदारी सर सैयद पर आ गई। इसलिए पढ़ाई छोड़कर उन्होंने सरकारी नौकरी हासिल की। तीस बरस तक नौकरी करने के बाद उन्होंने नौकरी छोड़ दी, सरकारी नौकरी छोड़ दी और पूरी तरह से कौम की खिदमत में लग गए। इनका ख्वाब था कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को जदीद तालीम हासिल करने के लिए उनका अपना इदारा हो। सर सैयद अहमद ख़ान ने अलीगढ़ में एक कॉलेज शुरू किया, जिसका नाम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज था। यही कॉलेज बहुत जल्द अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन गया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ना सिर्फ ना सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दूसरे मुल्कों के तलबा भी तालीम हासिल करने आते हैं। यहाँ मुसलमान, हिंदू, ईसाई, सिख सभी मज़हबों के लड़के लड़कियाँ तालीम हासिल करते हैं। हिंदुस्तान के मुसलमानों को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का अजीम तोहफ़ा देकर अठारह सौ अंठानबे ईस्वी में सर सैयद अहमद ख़ां इंतकाल फरमा गए, यानी इस दुनिया से, इस दार फ़ानी से रुखसत फरमा गए। तो ये क्या हुआ? ये हुआ तरीका। सबसे पहले क्या हुआ? इसका हम लोगों का सबक हुआ, सबक को पढ़ाया गया। उसके बाद इसका जो ख़ुलासा है, ख़ुलासा को भी तहरीर किया गया है और उसके बारे में बताया गया। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि सबक को पढ़ने के बाद सबक तो अगर सबक का पूरा पूरा लिखा जाए तो वो तीन पेज, चार पेज होगा। तो इसको ख़ुलासा भी हमने समझा दिया, आप लोगों को किस तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। और बाकी रही जो सबक को भी पढ़ा दिया, सबक में भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी रहेगी इंशाअल्लाह। तो ख़ुलासा को आप लोग इस, जिसके पास खुलासा अगर ठीक से समझ में आ जाएगा और खुलासा करना समझ जाएगा जो बच्चा, जो तालिब इल्म, तो उसको किसी भी टॉपिक में दिक्कत नहीं होगी इंशाअल्लाह। और सबसे पहली बात है कि आप लोग इसको गौर से दो बार, चार, चार बार सुने, लाइव क्लास में आए आइए इंशाअल्लाह। लाइव क्लास में हर तरह की प्रॉब्लम को दूर किया जाता है। इसको गौर से सुने, समझे। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।